सोशल मीडिया आज एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिस पर लोग बहुत जल्दी फेमास हो जाते हैं कुछ अपने काम की वज़ा से तो कुछ अपनी हरकतों की वज़ा से ऐसी ही एक इरान की लड़की है सहरता बर जो जॉम्बी एंजलीना जोली के नाम से मशूर है वो आज कल काफी सुर्ख्यों में है उसके जेल से रिहा होने की खबर है अब आप ये सोच रहे होंगे कि आकर इसको भला जेल क्यों होई तो चलिए देते हैं आपको इस पूरे मामले की जानकारी बता दें इरान की जॉम्बी एंजलीना जोली कही जाने वाली लड़की सहरतबर जो की हॉलिवूड अभिनेतरी एंजलीना जोली की डरावनी तस्वीरें इंस्टाग्राम पर पोस्ट करके मशूर होई थी वो आप जेल से बाहर आ गई है साथ ही पहली बार सहरतबर ने अपना असली चहरा भी सार्वजनिक कर दिया है और लोगों को उन्हें देख कर काफी रहात मिली है सहरतबर को अक्टूबर 2019 में ब्रस्टचार और इशनिंदा के आरोप में गिरफतार किया गया था सहरतबर इंस्टाग्राम पर अपनी विक्राल तस्वीरों के लिए जानी जाती है हॉलिवुड की परसित अभी नेत्री एंजलीना जोली की तरह दिखने के चक्कर में सहरतबर ने अपना ये हाल कर लिया था उन्होंने प्लास्टिक सरजरी से चहरे का ये हाल कर लिया और बाकी कसर मेक अपने पूरी कर दी महीं इरानी इस्टाग्राम पर एक वक्त उनके करीब पांच लाग फॉलोवर्स हो गए थे इसके बाद कोट ने उन्हें 10 साल जेल की सजा सुनाई थी लेकिन अब ऐसे समय में सहर को जेल से रिहा कर दिया है जब पूरे देश में महसामीनी की जान जाने के बाद विरोध परदशन हो रहा है बताय जा रहा है कि सहरतबर को रिहा करने के लिए कई लोगों ने सोशल मीडिया पर कैमपेण चलाए था सहर को जेल होने पर उन्होंने ट्वीट किया था कि सहर तबर केवल 19 साल की है उसके मजाक ने उसे जेल भेज दिया है उसकी माँ हर रोज अपनी मासूम बेटी को छुडाने के लिए रोती रहती है प्रिय ए एंजलीना जोली हमें यहां आपकी आवास की जरूरत है हमारी मदद करो आपको बता दें जेल सिरिया होने के बाद सहर तबर ने कहा कि नौज जोब लिप फिल्टर जैसा कुछ करवाया लेकिन एंजलीना जोली बनने के लिए फोटो शॉप और मेकप का इस्तमाल किया मेरी डरावनी तस्वीरें इतनी परसिद हुई मुझे जॉम्बी एंजलीना जोली कहा जाने लगा उन्होंने कहा कि मैं हमेशा से ही फेमस होना चाहती थी इसलिए अपने मेकप के आर्ट को इस्तमाल किया और अंतरास्टे इस्तर पर सुर्ख्यां बटो रही इंस्ट्राग्राम पर उनकी जो तस्वीरें पहले मौजूद थी वो कंप्यूटर पर बनाई गई थी तबर ने खुला सकते हैं बताये कि बच्चपन से ही वो फेमस होना चाहती थी और उनका मानना था कि साइबर स्पेस के जर्ये वो आसानी से फेमस हो सकती है लिहाजा उन्होंने अपनी तस्वीरों को कंप्यूटर से एडिट करना शुरू कर दिया और लोगों ने उन्हें जॉम्बी एंजलीना जोली का नाम दे दिया अभी के लिए फ्लाल इतना ही खबरों में बने रहने के लिए देखते रहे ये वन इंडिया हिंडिक